स्टूडेंट्स, इस सीरीज में हम डिस्कस करेंगे आपके बिजनेस स्टैट्स का जो आपका पहला है, पहला पेपर जो है आपका, इसमें हम डिस्कस करेंगे सीरीज आपकी कितने तरह की होती है, ठीक है, जिसे हम फ्रिक्वेंसी डिस्ट्रीब्यूशन भी बोलते हैं, ठीक है। तो सीरीज आपने पढ़ा होगा, individual series, discrete series, continuous series. इन सीरीज की पहचान हम कैसे करते हैं और एग्जाम में ये पूछे भी जाते हैं। बिना सीरीज के आपके आगे के जो न्यूमेरिकल्स होंगे वो भी नहीं सॉल्व हो पाएंगे और आगे के जो भी क्वेश्चंस हैं और कॉन्सेप्ट जो है नहीं समझ पाएंगे। तो इस लेक्चर में हम, अ, डिस्क्राइब करेंगे सीरीज कितने तरह की होती हैं, कौन सी सीरीज के क्या फीचर्स हैं और सीरीज की पहचान आप कैसे करेंगे, ठीक है। सीरीज को हम हिंदी में बोलते हैं, हम ये सेशन हिंदी इंग्लिश दोनों में लेके चलेंगे, ठीक है। देखिए सीरीज को हम बोलते हैं क्या, श्रेणियां, ठीक है। सीरीज को हिंदी में बोलते हैं श्रेणियां या हम इसे बोलते हैं फ्रीक्वेंसी डिस्ट्रीब्यूशन। अब जो ये सीरीज है, यहाँ मैंने एक डिफिनेशन लिखी है कि systematic arrangement of the items into a particular order और sequence in a different classified categories. मतलब जब भी हम किसी डेटा को या आंकड़ा को असेंडिंग या डिसेंडिंग ऑर्डर में, ठीक है, लिखा जाता तो उसे हम क्या कहते हैं, श्रेणियां कहते हैं। जैसे अगर मान लीजिए कोई जैसे नंबर दिया, मैंने लिखा zero one two three four, ठीक, तो ये क्या है, छोटे, बड़े, छोटे से बड़े के क्रम में है। मैंने लिखा फोर थ्री टू वन, इस तरह मैंने लिखा तो ये क्या हो गई आपकी सीरीज हो गई, ठीक है। तो जब भी किसी भी डेटा को या आंकड़ा को हम क्या है उसको व्यक्तिगत ढंग से या क्रमबद्ध ढंग से असेंडिंग या डिसेंडिंग ऑर्डर में उसको हम, अ, लिखा जाता है तो उसे हम क्या बोलते हैं, सीरीज कहते हैं, ठीक है। अब ये सीरीज जो श्रेणियां होती हैं वो तीन तरह की होती हैं। एक पहली होती है इंडिविजुअल सीरीज। इंडिविजुअल सीरीज को हिंदी में बोलते हैं व्यक्तिगत श्रेणी। क्या बोलते हैं, व्यक्तिगत श्रेणी। मतलब इंडिविजुअल सीरीज का मैंने यहाँ एक एग्जाम्पल भी लिया हुआ है। इंडिविजुअल सीरीज की विशेषता क्या होती, कैसे इसकी पहचान करेंगे। जब कोई भी डेटा या जब कोई भी आंकड़े दूसरे आंकड़ों पर निर्भर न हो, अर्थात प्रत्येक आंकड़े अपने आप में स्वतंत्र हों, तो उसे हम क्या कहते हैं, व्यक्तिगत श्रेणी कहते हैं। जैसे अगर हम एज एग्जांपल में लें one two three four five, ऐसे मैंने नंबर्स लिखे। मैंने लिखा ए बी सी डी। तो इंडिविजुअल सीरीज ये है व्यक्तिगत श्रेणी का मतलब मैंने कहा कि जब भी कोई आंकड़े दूसरे आंकड़ों पर निर्भर ना हो, अर्थात वो प्रत्येक जो आंकड़े होते हैं वो स्वतंत्र हों, तो उसे हम क्या बोलते हैं, इंडिविजुअल सीरीज मीन्स व्यक्तिगत श्रेणी कहते हैं। जैसे यहाँ पर आंकड़े दिए थे, मार्क्स दिए थे, अगर हम मार्क्स की बात करें सिक्सटी, सेवेंटी, एट्टी, तो मैंने क्या किया कि ये जो है नंबर्स वो क्या है, ना तो ये किसी पर, आ, किसी पर निर्भर है और ये अपने आप में क्या है, स्वतंत्र है। तो ये क्या है, इंडिविजुअल सीरीज है, ठीक है। नेक्स्ट अगर हम बात करें तो दूसरी, दूसरा सीरीज कौन सा है यहाँ पर, डिस्क्रीट सीरीज और कंटिन्यूअस सीरीज। अब जानेंगे कि हम डिस्क्रीट और कंटिन्यूअस सीरीज क्या होता है। डिस्क्रीट को हिंदी में बोलते हैं खंडित श्रेणी और कंटिन्यूअस सीरीज को बोलते हैं वर्गीकृत श्रेणी या सतत श्रेणी। तो डिस्क्रीट सीरीज की पहचान हम कैसे करते हैं, ये आपका क्या है, डिस्क्रीट सीरीज है और ये है कंटिन्यूअस सीरीज है। तो डिस्क्रीट सीरीज की पहचान हम कैसे करते हैं वो देखते हैं। यहाँ पर क्या दी हुई है, आपका मार्क्स दिया हुआ है और यहाँ पे फ्रीक्वेंसी दी हुई है। तो इसकी पहचान हम कैसे किए डिस्क्रीट सीरीज की, तो डिस्क्रीट सीरीज जिसे हम बोलते हैं खंडित श्रेणी, मीन्स जब एक डेटा या एक आंकड़े दूसरे पर निर्भर हो बिना उसकी सहायता से, मीन्स दो आंकड़ों के सहयोग से कोई कार्य हो, ठीक। मीन्स हमने क्या कहा कि खंडित श्रेणी वो श्रेणी है जब आंकड़े दूसरे पर क्या हो, निर्भर हो। यहाँ जो मार्क्स है ये किस पे निर्भर है, फ्रीक्वेंसी पे बेस्ड है। मीन्स ये दोनों आंकड़ों के सहयोग से ही कोई कार्य हो तो उसे हम क्या बोलेंगे, डिस्क्रीट सीरीज, जिसे हम खंडित श्रेणी बोलेंगे। यहाँ पे आपके मार्क्स दिए थे और आपके यहाँ पे आप फ्रीक्वेंसी दी हुई थी। तो डिस्क्रीट सीरीज की पहचान कैसे, जहाँ पे आपकी फ्रीक्वेंसी दी हुई हो, ठीक है, और वो दोनों जो हैं एक दूसरे पर क्या है, निर्भर हो, तो वो कौन सी सीरीज होगी, कौन सी श्रेणी होगी, डिस्क्रीट सीरीज। अब हम समझेंगे कंटिन्यूअस सीरीज कौन सी होती है। कंटिन्यूअस सीरीज जिसे हम बोलते हैं वर्गीकृत श्रेणी या सतत श्रेणी। कंटिन्यूअस सीरीज में आप देखेंगे कि आप लोगों ने पढ़ा होगा जिसमें आंकड़े किसमें दिए हों, वर्गों में या क्लास में दिए रहे हों। जैसे यहाँ क्लास इंटरवल दिया ना, 10 से 20, 20 से 30, 30 से 40, 40 से 50, 50 से 60। यहाँ पर क्या दिया है, एक इंटरवल दिया गया है एक कंटिन्यूअस सीरीज का कि लगातार 10 से 20, 20 से 30, तो ऐसे एक इंटरवल और, और क्या है, वर्ग है, ठीक है।
अब ये जो कंटिन्यूअस सीरीज होता है इसमें दो तरह की सीरीज होती है, ठीक है। कंटिन्यूअस सीरीज में क्या होता है, दो होता है, एक होता है एक्सक्लूसिव सीरीज और एक होता है इंक्लूसिव सीरीज। एक्सक्लूसिव सीरीज को हिंदी में बोलते हैं अपवर्जी श्रेणी और इंक्लूसिव सीरीज को बोलते हैं समावेशी श्रेणी, ठीक है। कंटिन्यूअस सीरीज में दो सीरीज हमें जाननी है, दो तरह के होते हैं, एक एक्सक्लूसिव सीरीज और एक इंक्लूसिव सीरीज। एक्सक्लूसिव सीरीज जैसे मैंने बताया अपवर्जी श्रेणी, समावेशी श्रेणी जिसे हम बोलते हैं इंक्लूसिव सीरीज। कह रहा है कि इंक्लूसिव सीरीज में कि the upper limit of one class interval is the lower limit of the next class interval and it is useful if value is complete number और इन डेसिमल। ये आपका दिया है जैसे 40 से 50, 50 से 60, 60 से 70, 70 से 80 और 2 10 5 3 ये आपकी फ्रीक्वेंसी दी है। तो यहाँ देखिए एक्सक्लूसिव सीरीज एक्सक्लूडेड, समझ में आ रहा ना, किसी वर्ग की उच्च सीमा, किसी वर्ग की उच्च सीमा अगले वर्ग की सीमा के बराबर हो तो उसे हम कौन सी सीरीज कहेंगे, एक्सक्लूसिव सीरीज। यहाँ पर 50 पहले वाले में दिख रहा है तो दूसरे में भी क्या आ रहा है, एक्सक्लूड हो रहा है, मीन्स 50 इसमें भी 50 से 60, 60 टू 70 और 70 टू 80। तो इसमें क्या हो रहा है कि किसी वर्ग की जो पहली जो है वर्ग की पहली उच्च सीमा अगले वर्ग की सीमा के क्या हो, बराबर हो। अगर हम 40 और 50 को ऐड करें तो मेरा कितना आएगा, 90, और डिवाइड किससे करेंगे, टू टू, टू फोर जाए टू फाइव फाइव ज़ा टेन। मतलब यहाँ पर क्या है कि अगर आप इन दोनों को ऐड करोगे तो वो एक इक्वल होंगे, ठीक है। अब यहाँ देखिए इंक्लूसिव सीरीज में क्या कहा जा रहा है, in this series value of the upper limit of the class is included in that every in the very class interval. और ये कब यूजफुल है, जब कंप्लीट नंबर दिए रहे। इंक्लूसिव सीरीज का मतलब यहाँ पे आप पैटर्न देख ही रहे हैं, 10 से 19, 20 से 29, 30 से 39 और 40 से 49। यहाँ पर क्या हो रहा है, 10 से 19 को लिया गया है, 19 के बाद क्या 20 से 29, और यहाँ देख रहे थे 40 टू 50, 50 से फिर 60, तो यहाँ पर 40 और हम 49 ले रहे थे, 40 से लेके 49 तक और 50 से लेके 59 तक। यहाँ पर 10 टू 19 ले रहे हैं और 20 टू 29। तो ये थी आपकी inclusive series. Means inclusive series में क्या होता है, जब किसी वर्ग की उच्च सीमा अगले वर्ग की सीमा के बराबर नहीं होती है। क्या होती है, वर्ग के अगले सीमा, जब किसी वर्ग की उच्च सीमा अगले वर्ग की सीमा के बराबर नहीं हो तो उसे हम कौन सी सीरीज बोलेंगे, इंक्लूसिव सीरीज बोलेंगे। मीन्स 10 और 19 को अगर हम ऐड करें तो कितना आएगा, 29 अपॉन टू करेंगे तो सारे वर्ग की सीमा यहाँ क्या होती है, बराबर होती है। और एक नोट में एक पॉइंट लिखिएगा कि जो इंक्लूसिव सीरीज होती है जो इंक्लूसिव सीरीज होती है, इंक्लूसिव सीरीज को कभी भी हम समावेशी श्रेणी में क्या हो सकता है, कन्वर्ट नहीं कर सकते। ये जो आपकी श्रेणी होती है, ये एक्सक्लूसिव जो सीरीज होती है, ये आपकी जो श्रेणी है, इसको कभी हम इंक्लूसिव में नहीं कन्वर्ट कर सकते हैं, मीन्स समावेशी श्रेणी में कन्वर्ट नहीं किया जा सकता है, जनरली नहीं चेंज किया जाता है। लेकिन हम इस इंक्लूसिव सीरीज को क्या हो सकता है, एक्सक्लूसिव सीरीज में हम क्या करते हैं, चेंज करना कंपलसरी होता है और हम कर भी सकते हैं, ठीक है। तो ये आपकी तीन तरह की सीरीज थी, इंडिविजुअल सीरीज, डिस्क्रीट सीरीज और कंटिन्यूअस सीरीज। नेक्स्ट हम सीरीज की बात करेंगे ओपन एंडेड सीरीज। अब भाई ओपन एंडेड सीरीज क्या होती है? ओपन एंडेड सीरीज को हम बोलेंगे in this series the lower limit of the first class in the series and the upper limit of the last class in the series is missing. Open ended, open ended का नाम से ही लग रहा है हमारा क्या यहाँ पे है ओपन एंडेड। यहाँ पर देखिए एज दिया हुआ है और यहाँ पे आपकी फ्रीक्वेंसी दी है। अब जो एज दिया है यहाँ पर बिलो, यहाँ पर क्या है, अपर लिमिट आपकी जो मिसिंग है और लोअर लिमिट यहाँ पे लास्ट में क्या है, मिसिंग है। मैंने यही डिफिनेशन लिखा है ना कि in this series lower limit of the first class, first class ये हो गया, फर्स्ट क्लास का लोअर लिमिट ये है, तो यहाँ पर क्या है, ये तो ना दिया हुआ है और अब हम last class, upper limit of the last class in the series is missing और लास्ट सीरीज में, तो ये हम सीरीज से कौन सी सीरीज पहचान जाएँगे, ओपन एंडेड सीरीज मीन्स खुला वर्ग श्रेणी, ठीक है, जहाँ आपका upper limit of the first class missing हो और lower, uh, limit of the last class interval missing हो, तो वो कौन सी सीरीज होगी, open ended series. Next series की हम बात करें, that is your cumulative frequency series. Cumulative frequency series जब आप लोग न्यूमेरिकल लगाए होंगे तो ये सीरीज आपने यूज की होगी। In this series we either add या subtract the frequency of all the preceding class intervals to determine the frequency for a particular class. Cumulative frequency वो सीरीज होती है जिसमें या तो हम ऐड करते हैं या सब्ट्रैक्ट करते हैं फ्रीक्वेंसीज ऑफ ऑल प्रीसीडिंग। जैसे यहाँ मार्क्स दिए हुए हैं आपके कितने और फ्रीक्वेंसी दी है। अब अच्छा ये बताइए, मार्क्स और फ्रीक्वेंसी दी हुई है तो ये कौन सी सीरीज है, ये हो जाएगी आपकी डिस्क्रीट सीरीज मीन्स खंडित श्रेणी। अब आपको सीरीज पहचानना आ गया होगा, ठीक है। तो मार्क्स दी हुई है, फ्रीक्वेंसी दी हुई है। अब हमें क्यूमुलेटिव फ्रीक्वेंसी निकालनी है तो हम कैसे निकालेंगे, तो फ्रीक्वेंसी पहले का दिया था तो हमने फाइव लिख दिया। अब फाइव के बाद क्या है, टेन, तो फाइव में हम टेन ऐड करेंगे तो कितना आ जाएगा, फिफ्टीन। फिर इस टेन में सिक्स ऐड करें, फिर इस फिफ्टीन में हम क्या ऐड करेंगे, सिक्स को ऐड करेंगे। मतलब पहले मैंने क्या किया, देखिए यहाँ पे पहले मैंने फाइव लिख दिया, अब इस फाइव को टेन से ऐड किया तो फिफ्टीन आ गया, फिर इस फिफ्टीन को सिक्स से ऐड किया तो ट्वेंटी वन आ गया, फिर इस ट्वेंटी वन को नाइन से ऐड किया मीन्स थर्टी आ गया। तो ये कौन सा है? क्यूमुलेटिव फ्रीक्वेंसी सीरीज, मतलब हर एक जो आइटम उसके बाद दिया गया है उसे हम क्या करें, ऐड, क्यूमुलेट करते जाएं, जोड़ते जाएं, तो that is called cumulative frequency series. तो इतने तरह की आपकी सीरीज जो है पूछी जाती हैं और यहीं पे आपके न्यूमेरिकल्स जो हैं अटेम्प्ट होते हैं, और बिना इस न्यूमेरिकल के, बिना इस सीरीज को समझे अब आप आगे के कोई कॉन्सेप्ट्स नहीं समझ सकते। तो आई होप आपको समझ में आएगा कि क्यों individual series, discrete series and continuous series आपको समझ में आया होगा। Okay, thank you.